देश में तेजी से बढ़ रहे शिक्षित युवाओं की बेरोजगारी, मोदी सरकार का हर साल युवाओं को दो करोड़ नौकरियां देने के वादे की वादा खिलाफी, रेलवे की पचास हजार नौकरियां कम करने और युवा स्नातकों के लिए नौकरी का अभाव होने के विरोध में N S U I के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदन, N S U I के प्रदेश अध्यक्ष और विधायक विपिन वानखेड़े और राष्ट्रीय सचिव व प्रभारी नीतीश गौड़ के नेतृत्व में राष्ट्रीय समन्वयक दिव्यांशु अंशु मिश्रा के आयोजन में दस फरवरी बुधवार को कटनी N S U I द्वारा नौकरी दो या डिग्री वापस लो की देशव्यापी मुहिम पर एस डी एम दफ्तर का घेराव किया जाएगा। N S U I के जिला अध्यक्ष ने पत्रकारों से चर्चा करके बताया कि दस तारीख को ये विशाल रैली गणेश चौक से एस डी एम कार्यालय की ओर बढ़ेगी। इस दौरान समस्त पदाधिकारियों और आम छात्रों से इस रैली में शामिल होने की अपील भी की गई है।
माननीय उच्च न्यायालय का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। मेरे द्वारा दायर जनहित याचिका पर कार्रवाई करते हुए कटनी समेत नौ जिलों में सिटी स्कैन मशीन एस्टेब्लिशमेंट का काम चालू हो चुका है। कटनी में मशीन भी इसकी आ चुकी है। हफ्ते दस दिन में इस मशीन का लुत्फ़ गरीब जनता और आम जनता को मिलने लगेगा। माननीय उच्च न्यायालय का हम जितना भी आभार व्यक्त करें, जितना धन्यवाद करें, कम है। जो काम भारतीय जनता पार्टी के निकम्मी सरकार नहीं कर पाई, वह काम मेरी पी I L के माध्यम से माननीय हाई कोर्ट ने कर दिया। हम हमारा पूरा कांग्रेस परिवार, N S U I परिवार, कटनी समेत नौ जिले की जनता माननीय हाई कोर्ट का आभार व्यक्त करती है।